में गिरावट की एहम वजय क्या रही इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं आगे की क्या परिस्तितियां बन सकती हैं इसके लिए हमारे साथ एकरा की चीफ एकॉनमिस्ट अधिती नायर जूर चुकी है अधिती मैं बहुत-बहुत सपागत था आपका पहला तुम्हें आज के डेटा पर आपका इनालेसिस हाइलाइट्स आपके लिए क्या हैं तो आइक्स नीपक जी देखिए आज डव्यूपी आए का जो आकड़ा आया हूं हमारे एक्स्पेक्टेशन से पॉर्टी बेसिस पॉइंट्स कम था और सीपी आए इंप्टेशन का आकड़ा सिरफ साथ ब करका से उपर था तो आई वुड़ से कि CPI लाजली इनाएं थोड़ा बहुत पॉजिटिव सप्राइज था अब आगे जाके दोनों में हमें लगता है कंटिनूर डांट्रेंड होगा नवेंबर के महिने में भी जरहां तक MTC की बात होती है तो क्योंकि अभी भी CPI का के महिने में में मौडरेशन हुई है CPI में में और नवेंबर में और भी मौडरेशन होने का एक्स्पेक्टेशन है रफ्ले आउट से 6-6.2% के आसपास की CPI में कर रहे हैं नवेंबर के महिने के लिए साथ ही साथ जो Q2 का GDP ग्रोथ का आकड़ा है वो इस महिने के एंड पर हमें लग रहे है कि शायद Q2 का जो ग्रोथ है वो MPC के फोरकास से हलका सा उपर हो सकता है तो इन सब चीजों को बैलन्स करते हुए हमें यह लग रहे है कि 35 पेस्पोंट्स का रेथ है डिसम्बर के पोलसी रिव्यू में होगा और उसके आगे बिलकुली डेटर डिपेंडन सिंचुएशन रहेगी क्या CPI inflation 6% के नीचे आ जाती है Q4 में और साथी साथ किस तरह का इंपाक्ट होता है हमारे domestic growth outlook पे especially given the external demand जो अब काफी लग रहा है कि वीकन मूती चाहेगी आगे जाके absolutely मैं और मैं cool off हुए है food prices आपको लग रहा है कि एक छोड़ी से window कम से कम सरकार को मिल गई है कि वो कुछ राहत ले पाए जैसे कि जो अन्सीजनल रेंफॉल अक्टोबर के बिगिनिंग में ती उससे परिश्वल प्राइसे जो वेजटेबल प्राइसे हैं उन्पे एक इम्पैक्ट आया है पूड इंफलेशन जो है वायोवाई तर्म में नीचे गिरी है क्योंकि बेस जो है वो काफे अड़र सा तो आइधिंक यह हमको थोड़ा सा कीप अन्माइड करना होगा पिछले साल अक्टोबर के महीने में प्राइसे जादा बड़ी इस साल बड़ी है लेकिन पिछले साल क मुकाबले कम बड़ी है इसलिए वायोवाई इंफलेशन में एक हमें वेरी वेलकम दिख रही है लेकि यह मतला नहीं है कि सब्टेंबर से अटोगा ने हर अटम हर फूड आइटम या हर फूड के साविटनेक्स की प्राइस नीचे आई है कुछ आई है लेकिन कुछ उपर आपने काया कि trajectory downwards ही रहेगी लेकिन जो tolerance level के अंदर जो inflation आएगा वो आप कब तक देख पा रही हैं 6% से नीचे अगर यान सीजनल रेंफॉल वेजटेबल के प्राइस को ना बढ़ाता तो आवड़ाथा कि नवेंबर में ही 6% से नीचे हमारा पहले 5.8% का नुबान था नवेंबर के लिए बट जिस तरह से वेजटेबल प्राइस में हमें एक अप्टिक दिखी है तो अब हमें लग रह चाहिए तो यहां कहां किती जल्री पूल ओफ होता है तो यह सबसे वड़ा फैक्टर रहेगा कि कब थ्रेशोड के नीचे ओवरॉल इंफेशन आती है I am still hopeful कि Q4 के अंदर तो आजी चाहिए Q4 के अंदर आना चाहिए tolerance band के अंदर उसके दाइरे में तब जाकर कुछ बात बनती भी नज़र आएगी लेकिन मैम क्या एक बार फिर से वही सवाल क्या एक एक breathing space मिला है government को RBI को कि अब वो inflation को छोड़कर थोड़ा सा growth पर focus कर पाए कि मेरे हिसाब से तो जब जैसे ही inflation inflation tolerance band के अंदर आ जाएगी तब हमें थोड़ा सा वेटेज ग्रोथ की तरफ और पढ़ाना चाहिए especially अभी जिस तरह से external factors एक बहुती cautionary outlook दिखा रहे है तो मुझे लगता है कि growth का किस तरह से outlook आता है potential growth से हम कितमे आसपास या दूर लग रहे है second half of FI 23 और FI 24 वे यह सब factors भी हमें आगे जाके देखने होंगे बड़ जब ता कि inflation 6% के नीचे नहीं आती मुझे लगता है inflation की primary focus रहेगा एक बार जब 6% के नीचे आ जाती है उसके बाद थोड़ा growth में focus वापिस बढ़ता है जा सकता है मैम आखरी सवाल हमारे जो inflation numbers है वो थोड़ा सा encouraging है US के inflation number भी हमने देखा कि वो भी encouraging थे लेकिन global uncertainties अभी भी है कुछ कहा नहीं जा सकता ऐसे में आप overall पूरी के पूरी जो world economic जो order है उसमें आप थोड़ा से एक स्थिरता कब तक देख पा रही है जैसे UK की economy है वहाँ पर मुझे लगता है कि जादा थोड़ा stretch side थोड़ा प्रलॉंग रहेगा युएस अगर recession में जाता है तो शायद उससे जादा जल्दी बाहर निकल पाएगा तो अभी overall geopolitics का भी क्या हाल रहेगा चाइना में क्या हम जो रिसेंटली हमने कर्ब्स को इस होते हुए देखा है क्या वो उस पात पर continue कर पाएंगे बहुत सारे सावाल है तो मुझे लगता है global economic outlook तो clouded भी है और uncertainty है Indian economic growth definitely global economy को outpace करेगी लेकिन जो एक्सपोर्ट का दायरा है वो किस तरह से हमारी global हमारी domestic growth को नीचे की तरफ लाएगा अब यह बहुत बड़ा factor है जो हम study करेंगे at the same time other global economic outlook soft ready है और commodity prices नीचे आते हैं तो यह हमारे लिए positive factor है तो positive भी है negative भी है कौन सा आउट वे करेगा वो अभी थोड़ा clear नहीं है कि हमारे domestic growth पे lower commodity prices से एक volume benefit आता है especially for the low income consumers या हमारे exports का जो channel है वो जादा बड़ा हेट लेता है global economic growth के कम होने से अगर मैं सही हूँ तो आपने कहा कि अगली MPC में शायद 50 basis तो अभी बचा हुआ है वो उतना तो करेंगे अभी नहीं 35 basis points, December में हम किने 35 basis points और February तो अभी मेरे हसाब से it's too early to call December में हम 35 basis points का rate high के expect करें All right ma'am, thank you so much ma'am, आपने वक्त निकाला और इस महंगाई के आंखडों का wish relation किया Thank you so much ma'am